desh tv की Surkhiya में देखते हैं आज की देश विदेश की चर्चित खबरें। 16 अक्टूबर की सुर्खियों में पहले स्थान में है नोबेल पुरस्कार विजेता अभिजीत बनर्जी ने दी चेतावनी। भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक अभिजीत बनर्जी को 2019 के अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अर्थव्यवस्था से जुड़े सवालों पर उन्होंने बताया कि मौजूदा समय में भारतीय बैंकिंग सिस्टम बड़े संकट में है, इसको लेकर तुरंत कदम उठाना होगा। उन्होंने बताया कि भारतीय अर्थव्यवस्था की स्थिति डावाडोल है। मौजूदा विकास दर के आंकड़ों से यह आश्वासन नहीं मिलता कि इसमें जल्द सुधार आएगा। बनर्जी ने कहा कि इन समस्याओं से निपटने के लिए काफ़ी मात्रा में धन की आवश्यकता है। ऐसे में बीमार बैंकों को बेच देना चाहिए। आज की सुर्खियों में दूसरे स्थान पर है सीरिया में तुर्की की सैन्य कार्रवाई पर चीन पाकिस्तान में मतभेद। अपनी दोस्ती को हिमालय से ऊंची बताने वाले चीन और पाकिस्तान के बीच उत्तरी सीरिया में कुर्द लड़ाकों के खिलाफ तुर्की की सैन्य कार्रवाई को लेकर मतभेद है। बीजिंग ने जहां तुर्की से सैन्य अभियान को रोकने कहा है, वहीं पाकिस्तान ने इसका समर्थन किया है। चीन ने 15 अक्टूबर को तुर्की से कहा कि वह उत्तरी सीरिया में जारी अपनी सैन्य कार्रवाई को रोके, क्योंकि इससे आईएस आतंकवादी को भागने का मौका मिल सकता है। बीजिंग को आशंका है कि आईएस के कुर्द लड़ाकों के लौटने से उसके शिनजियांग प्रांत में अशांति हो सकती है, जो व्यापक धरपकड़ के बाद पिछले कुछ वर्षों से शांत है। आज की सुर्खियों में तीसरे स्थान में है विक्रम लैंडर को लेकर खुशखबरी। इसरो को चंद्रयान टू के लैंडर विक्रम की जानकारी मिलने की फिर उम्मीद जगी है। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के बयान के अनुसार विक्रम लैंडर की स्थिति को लेकर एक बार फिर नई जानकारी सामने आई है, क्योंकि उसका लूनर रिकनेसेंस ऑर्बिटर जल्द ही उस स्थान से गुजरेगा जहां विक्रम के गिरने की आशंका जताई गई है। नासा ने इससे पहले कहा था कि उसका लूनर रिकनेसेंस ऑर्बिटर 17 सितंबर को विक्रम की लैंडिंग साइट से गुजरा था। तब उसने उस साइट की हाई रेजोल्यूशन तस्वीर ली थी। हालांकि इस दौरान एलआरओ कैमरा की टीम विक्रम लैंडर की स्थिति या तस्वीर जुटाने में नाकाम रही थी। आज की सुर्खियों में चौथे स्थान पर है भारत पेट्रोलियम को खरीद सकती है दुनिया की सबसे बड़ी तेल कंपनी। दुनिया की सबसे बड़ी तेल कंपनी सऊदी अरामको अब भारत में कंपनी खरीदने की तैयारी कर रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक देश की बड़ी सरकारी महारत्न तेल और गैस कंपनी बीपीसीएल यानी भारत पेट्रोलियम को सऊदी अरामको खरीद सकती है। ये डील 510 रुपये से 1100 रुपये प्रति शेयर के बीच हो सकती है। हालांकि अभी तक सरकार की ओर से कोई बयान जारी नहीं हुआ है। इस खबर के बाद बीपीसीएल के शेयर में जोरदार तेजी आई है। एनएसई पर बीपीसीएल का शेयर पाँच फीसदी बढ़कर पाँच सौ पंद्रह रुपये के भाव पर पहुंच गया है। केंद्र सरकार की बीपीसीएल में तिरपन दशमलव दो नौ फीसदी हिस्सेदारी है।
आज की सुर्खियों में पाँचवें स्थान पर है रैली के दौरान शिवसेना सांसद पर चाकू से हमला। शिवसेना के सांसद ओम राजे निम्बालकर पर बुधवार को जानलेवा हमला किया गया, जिसमें वह घायल हो गए हैं। बताया जा रहा है कि शिवसेना सांसद उस्मानाबाद क्षेत्र में चुनाव प्रचार के दौरान एक रैली में थे, तभी एक युवक ने चाकू से उन पर हमला कर दिया। चाकू निम्बालकर के हाथ में घुस गया, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गए, जिसके बाद उन्हें अस्पताल ले जाया गया है। हमला करने के बाद आरोपी युवक मौके से फरार हो गया है। आज की सुर्खियों में छठवें स्थान पर है पूर्व केंद्रीय मंत्री चिदम्बरम को ईडी ने किया गिरफ्तार। प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने तिहाड़ जेल में बंद पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम को गिरफ्तार कर लिया है। इससे पहले ईडी ने उनसे जेल में ही दो घंटे पूछताछ की। कोर्ट के आदेश के बाद ही उन्हें तिहाड़ जेल से बाहर निकाला जाएगा। ईडी के पास अभी तक तिहाड़ जेल से चिदम्बरम को बाहर निकालने का आदेश नहीं है। चिदम्बरम से पूछताछ करने के लिए ईडी के तीन अधिकारियों की टीम गई थी। बता दें कि एक स्थानीय अदालत ने मंगलवार को केंद्रीय जांच एजेंसी को मामले में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता से पूछताछ करने की अनुमति दी थी। आज के सुर्खियों में सातवें स्थान पर है भुखमरी के पैमाने पर पाकिस्तान से भी पिछड़ा भारत। तमाम प्रयासों के बावजूद दुनिया में भूख आज भी बड़ी समस्या बनी हुई है। भारत जैसे विकासशील देशों में यह समस्या और बढ़ती जा रही है। दुनिया की भूख सूचकांक की माने तो भारत में भुखमरी की समस्या और तेजी से बढ़ी है। यहाँ तक कि भारत इस इंडेक्स में पाकिस्तान से भी पिछड़ गया है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में जहाँ पाकिस्तान का नंबर चौरानवे है, वहीं भारत इस इंडेक्स में 102वें नंबर पर है। दूसरे एशियाई देश भी भारत से बेहतर स्थिति में है। आज की सुर्खियों में आठवें स्थान पर है सुपेबेड़ा में किडनी पीड़ित एक और मरीज की मौत। छत्तीसगढ़ के गरियाबंद जिले के सुपेबेड़ा में किडनी की बीमारी से मौतों का सिलसिला लगातार जारी है। सुपेबेड़ा गांव में सरकार की घोषणाएं बेअसर साबित होती नजर आ रही है। सरकार तीन साल से लगातार ग्रामीणों को बेहतर सुविधाएं उपलब्ध कराने का दावा करती आ रही है, मगर यहां के हालात सुधरने की बजाय और बिगड़ते जा रहे हैं। बीते 15 अक्टूबर को किडनी बीमारी से पीड़ित एक और ग्रामीण अकालू मसरा की मौत हो गई। एक आंकड़े के अनुसार पिछले तीन साल में किडनी की बीमारी से पीड़ित सुपेबेड़ा के इकहत्तर लोगों की मौत अब तक हो चुकी है। आज के सुर्खियों में नौवें स्थान पर है ऋतिक और टाइगर की फिल्म वार ने चौदहवें दिन मचाया तहलका। ऋतिक रोशन और टाइगर श्रॉफ की फिल्म वार लगातार बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन कर रही है। फिल्म को रिलीज हुए चौदह दिन हो गए हैं, हालाँकि अब भी फिल्म की कमाई कम होने का नाम नहीं ले रही है। फिल्मी सूत्रों की माने तो ऋतिक और टाइगर की ज़बरदस्त एक्शन से भरपूर इस फिल्म ने बुधवार को भी अच्छा प्रदर्शन किया। ऋतिक रोशन और टाइगर श्रॉफ की फिल्म ने अब तक दो सौ छिहत्तर करोड़ पच्चीस लाख रुपए की धांसू कमाई कर चुकी है। हालाँकि अभी इसके आधिकारिक आंकड़े आने बाकी हैं।
आज के सुर्खियों में दसवें स्थान पर है सचिन तेंदुलकर और ब्रायन लारा एक बार फिर मैदान में उतरने को तैयार। मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर, वीरेंद्र सहवाग और वेस्टइंडीज के महान बल्लेबाज ब्रायन लारा जैसे दिग्गज खिलाड़ी अगले साल फरवरी में आयोजित होने वाले रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज में भाग ले सकते हैं। इस सीरीज का मतलब रोड सेफ्टी को प्रमोट करना है। इस सीरीज में इनके अलावा श्रीलंका के पूर्व बल्लेबाज तिलक रत्ने दिलशान, दक्षिण अफ्रीका के Jonty Rhodes, Muttiah Muralitharan, Jacques Kallis, Brett Lee के भी भाग लेने की संभावना है। रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज के पहले सीजन में टेस्ट खेलने वाले देश के पूर्व क्रिकेटर्स भी इसमें हिस्सा ले सकते हैं।
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। Desh TV, we report, you decide.